Hello, good filmmakers and actors. This is Amit Singh. I'm an actor filmmaker. This is presented by Lemon Chillies Films Production in association with Bollywood का हल्ला। दोस्तों, आज बात कर रहा हूँ बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ के बारे में, जो कि आप सभी लोग मेरे से पूछते हैं कि क्या सर पढ़ाई ज़रूरी है एक्टर बनने के लिए। दोस्तों देखिए, पढ़ाई वैसे ज़रूरी नहीं है। आप अगर कहीं ऑडिशन देने जाते हैं या फिर किसी एक्टिंग के लिए आप अपने आप को कास्टिंग के लिए ऑडिशन देने के लिए जाते हैं, तो वहाँ पर आपसे कोई ये नहीं पूछेगा कि आप कितने पढ़े लिखे हैं। लेकिन अगर मैं दूसरे मुद्दे पर बात करूँ तो वो ये है कि अगर आप कहीं पर एक्टिंग सीखने जाते हैं, यानी कि कहीं जैसे किसी कॉलेज में, जैसे रिकॉग्नाइज्ड कॉलेजेस हैं, जैसे कि आपका एनएसडी है, राइट, दिल्ली में जो है और सरकारी संस्था है, तो वहाँ पर क्या होता है कि वहाँ पर आपको से एक, एक डिग्री मांगते हैं जिसका नाम है ग्रेजुएशन। आपको ग्रेजुएट होना ज़रूरी है दोस्तों, मतलब कि आपको B A, B S C, B tech, M tech, मतलब बैचलर डिग्री आपके पास होनी चाहिए, और मास्टर्स होगी तो भी चलेगी, बहुत अच्छी बात है फिर तो। तो ये तो देखो इसलिए बहुत ही स्पेशल एक जोन बना दिया है कि अगर आप पढ़े लिखे हैं तो आपको जो है इन सभी संस्थाओं में आपको एडमिशन मिल सकता है, वो भी पढ़ाई करने के लिए, क्योंकि वहाँ पर ना पढ़ाया जाता है। एक्टिंग के बारे में आपको कुछ जानकारियाँ जो है प्रैक्टिकल भी कराई जाएंगी और थ्योरेटिकल भी कराई जाएंगी। तो वहाँ पर एक पढ़ाई होती है, वो डिप्लोमा टाइप होती है, डिग्री टाइप होती है, डायरेक्शन में होता है, एडिटिंग में होता है, फिल्म मेकिंग में, बहुत सारी तरह तरह की डिग्रियाज हैं, तो उसमें आप जाकर वहाँ ज्वाइन कर सकते हैं। लेकिन अगर आप दूसरे मायने में देखें तो जब आप ऑडिशन देने जाते हैं किसी सीरियल या फिल्म के लिए, वहाँ पर आपसे कोई डिग्री नहीं पूछता है और ना ही आपसे ये पूछता है कि, कि आप कितने पढ़े लिखे हैं। वहाँ सिर्फ आपका टैलेंट और वहाँ आपका सिर्फ काम देखा जाता है, ठीक है। तो आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग हैं जो कि बहुत कम पढ़े लिखे लेकिन बहुत बड़े स्टार हैं, और आपने सुना भी होगा कि कोई किसी क्लास में फ़ेल था तो कोई किसी क्लास में फेल फेल था, और फिर भी वो आज की डेट में काफ़ी बड़े बड़े लेवल पर काम कर रहे हैं, वो एक्टर हैं। तो ये कोई रिक्वायरमेंट नहीं है कि आप पढ़े लिखे हैं तभी आप एक्टर बन सकते हैं। एक्टर बनने के लिए आपको पढ़ाई की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आप कहीं पर सीखना चाहते हैं प्रोफेशनल तरीके से तो वहाँ पर कुछ रिक्वायरमेंट्स हैं जिसको आपको पूरा करना पड़ता है। जैसे कि एक कहते हैं ना कि अगर यार आप ये हो, ये हो, ये हो तो आप उसके लिए एलिजिबल हैं। अगर आपके पास ये नहीं है तो सॉरी, आपको करना पड़ेगा, उसके बाद आप एलिजिबल होंगे, राइट। तो एक तरीके से ये एक कहते हैं ना, एक पात्रता का एक वो है, उदाहरण है, एग्जाम्पल है कि आपको डिग्री चाहिए ही चाहिए, है ना। कहीं पर एनएसडी में या I F T, F T I Pune में, तो वहाँ पर जो है आपसे ये डिग्री मांगी जाती है एडमिशन्स के दौरान, और आपको फिर तीन या चार, तीन साल की डिग्री होती है जिसमें आपको वो बैचलर्स की डिग्री देते हैं, मास्टर्स की डिग्री देते हैं आप करना चाहें तो। फिर उसके बाद उससे क्या होता है कि आपके पास एक डिग्री आ जाती है। लेकिन पढ़ाई का कोई मतलब नहीं है हमारी इस इंडस्ट्री में।
पर फ़ायदा ये होता है कि आप देखिए पढ़, जितना ज़्यादा पढ़ जाते हैं उतना ज़्यादा अच्छा हो जाता है, क्योंकि आपकी जो समझ होती है, जो सोच होती है, वो आप अलग तरीके से सोचना शुरू कर देते हैं और वही आपकी गहराई है। तो पढ़ना लिखना बहुत ज़रूरी है, आप पढ़िए, मैं तो यही कहूँगा देखिए पढ़िए, ग्रेजुएशन करके ही आप एक्टर बनने की प्रॉपर तैयारी करिए। बिना ग्रेजुएशन करे आप इस फिल्म लाइन के बारे में सोचिए मत, क्योंकि इसमें क्या होता है कि फिर आपको जो है कुछ ना कुछ नॉलेज अधूरी रह जाएगी। कहते हैं ना कि कम ज्ञान, अगर ज्ञान कम होगा तो कहीं ना कहीं आपको रुकावटें पैदा ज़रूर होंगी, या तो फिर वो आप कर करके सीखेंगे, या फिर धीरे धीरे जैसे आपकी उम्र बढ़ेगी उसके अनुसार आपके अंदर एक बदलाव आएगा जो कि पढ़ाई के साथ आता है। अगर आप पढ़ पहले आएंगे तो आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा। तो इसलिए मैं तो यही कहूँगा कि पढ़ लीजिए तो ज़्यादा बेटर रहेगा, मतलब ग्रेजुएट कम से कम हो जाइए। I am also graduate, मैं बीएससी मैथमेटिक्स ऑनर्स हूँ। अब आप सोच रहे होंगे मैथमेटिशियन कैसे <laughs> इसमें आ गया, राइट, होता है। तो ऐसा नहीं है कि आप अगर नहीं पढ़ेंगे और तो एक्टिंग नहीं कर पाएंगे, पढ़ेंगे तो आप एक्टिंग कर पाएंगे, ऐसा नहीं है। नो, एक्टिंग सबके लिए है, आप कोई भी कर सकते हैं, लेकिन पढ़ना भी ज़रूरी है, पढ़ना चाहिए, सबको पढ़ना चाहिए, सबको कुछ ना कुछ करना चाहिए। डिग्री करने से ये फ़ायदा होता है कि आप साइड में कहीं जॉब कर सकते हैं, इनकम के लिए सोर्स ऑफ इनकम बहुत ज़रूरी है, क्योंकि स्ट्रगल करना है तो उसके लिए भी आपको बिना डिग्री के कोई जॉब नहीं देगा, बिना पढ़ाई लिखाई या फिर आप जब जानते नहीं हो किसी चीज़ के बारे में तो कैसे करेंगे काम, ठीक है। तो ये सोचना और समझना भी बहुत ज़रूरी है। ओके गाइस, तो मेरे ख्याल से आप समझ गए होंगे इस वीडियो का मतलब, पढ़ाई का मतलब और क्या करके जाना है फिल्म इंडस्ट्री में, तो ये भी आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो मेरे ख्याल समझ गए तो एक बार चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए और एक बार सब मिलकर बोल दीजिए हे बॉलीवुड।